अगर आपका एज 18 प्लस है तो आप अपना Voter card के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो भी आप अपने फ़ोन से ही। तो चलिए सिंपली स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप जो है प्ले स्टोर पे जाएंगे और आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, वोटर हेल्पलाइन, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। फ्रेंड्स चलिए इसे इंस्टॉल कर लेते हैं सबसे पहले अपने फ़ोन में। इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन करनी है वोटर हेल्पलाइन को। एप्लीकेशन ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। फ्रेंड्स इसमें जितने भी स्टेप है बिल्कुल ईजी है, आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं, सबसे पहले आपको एग्री करना है और नेक्स्ट कर देना। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, तो हम यहाँ से इंग्लिश सेलेक्ट करके यहाँ से गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अगर आप पहली बार इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे हैं तो न्यू यूजर का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप इसको साइन इन कर सकते हैं। फ्रेंड्स लॉगिन करने के बाद यहाँ पे वोटर रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद new voter registration form six आपको दिख रहा है सेकंड वाले ऑप्शन पे, तो इस पर आपको क्लिक करना है। एक नया पेज ओपन होकर हमारे पास आ गया है, तो हम यहाँ से करेंगे लेट्स स्टार्ट. फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा जा रहा है are you applying for the voter ID first time. अगर आप पहली बार Voter card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे येस क्लिक करेंगे। तो हम चलिए फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो यहाँ से येस पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा स्टेट पूछा जा रहा है, तो हम यहाँ से सिंपली स्टेट अपना सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद जो भी आपका विधानसभा क्षेत्र है यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ। फ्रेंड्स यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट प्रूफ देना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ का, जिसमें आप जो है बहुत सारे ऑप्शन दिए हैं जिसमें से आप किसी एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ से आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेते हैं। आधार कार्ड सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स आपको आधार कार्ड का एक फ़ोटो अपलोड करना है, जो होगा जेपीईजी फॉर्मेट में या तो जेपीजी फॉर्मेट में, और उसका फाइल साइज दो एमबी के भीतर होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ से अपलोड कर लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ से अपलोड करने के बाद आपको नेक्स्ट कर देनी है। नेक्स्ट करने के बाद आपको अपना एक प्रोफाइल पिक्चर अपलोड करनी है। तो चलिए यहाँ से हम प्रोफाइल पिक्चर अपलोड कर लेते हैं गैलरी से, या तो आप कैमरा के थ्रू जो है करेंट में भी आप फोटो अपलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे जो है फ़ोटो अपलोड करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट कर देनी है। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना नाम डालना है। उसके बाद जो है नीचे ऑटोमेटिक जो है हिंदी में जो है ट्रांसलेट हो जाएगा। अगर नाम में आपका कोई सरनेम है तो वो यहाँ पे डाल लेनी है, अगर नहीं है तो इसे आप खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना आधार डिटेल डालनी है।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पे एक रिलेटिव का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, या तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं या तो रिलेटिव का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। उसके नीचे यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। तो चलिए मेरे पास मेल आईडी है तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कोई डिसेबिलिटी है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, जैसे कि आपको देखने में कोई दिक्कत है या तो आप ब्लाइंड वगैरह हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पे नीचे आके नेक्स्ट करना है। फ्रेंड्स आपके वोटर आईडी पे किसी का नाम चाहिए, या तो आपके फादर का या मदर का या वाइफ का, तो वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। आपके वोटर आईडी पे अगर आपका पापा का नाम चाहिए तो यहाँ से फादर सेलेक्ट कर लेंगे और उसका नाम डाल देंगे। लास्ट नेम ऑफ रिलेटिव, अपने पापा का लास्ट नेम यहाँ पे डाल लेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ। तो सारा चीज़ यहाँ पे फिल करने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट कर देनी है। फ्रेंड्स इस वाले पेज में जो है आपको एड्रेस डालनी है, जो कि आप आधार कार्ड से मैच करके यहाँ पे डाल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम एड्रेस फिल कर लेते हैं। सबसे पहले हाउस नंबर आपको डालनी है। आपके फैमिली मेम्बर में किसी के पास वोटर आईडी बना होगा तो उस पर आपका हाउस नंबर होगा, तो आप वहाँ से देख के डाल सकते हैं सिंपली, अगर आपके पास हाउस नंबर नहीं है तो। यहाँ पे टाउन या तो विलेज का नाम, तो अपने विलेज का नाम डाल लेंगे। यहाँ पे आपका जो भी पोस्ट ऑफिस है वो यहाँ पे डाल लेंगे। उसके बाद आपको अपना पिन कोड डालना है। उसके बाद आपका तहसील या तालुका आपको यहाँ पे डालना है। उसके नीचे आप देख पा रहे हैं सिलेक्ट एड्रेस प्रूफ, आपको एक एड्रेस प्रूफ यहाँ पे डालना होगा। एड्रेस प्रूफ में आप देख पा रहे हैं इतने सारे ऑप्शन आपके पास खुल के आ जाते हैं, जो कि आप एड्रेस प्रूफ के लिए डाल सकते हैं, जिसमें आप आधार कार्ड डाल सकते हैं, पासपोर्ट डाल सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे हम आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेंगे एड्रेस प्रूफ के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एड्रेस प्रूफ का जो है आधार कार्ड का एक फ़ोटो यहाँ से हमें अपलोड करनी होगी। एड्रेस प्रूफ का फ़ोटो अपलोड करने के बाद नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख पा रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कोई एक फैमिली मेम्बर का डिटेल डालना होगा जिसका voter id card पहले से बन चुका है, या तो आपके फादर हो या मदर हो या वाइफ हो। तो चलिए किसी एक का यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे हम फादर सेलेक्ट कर लिए हैं जिसका voter id card पहले से बन चुका है, तो यहाँ पे हम अपने फादर का नाम डाल लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स नीचे वाले कॉलम में उसके वोटर आईडी का नंबर डाल लेना है। उसके बाद कर देनी है आपको नेक्स्ट। यहाँ पे एक डिक्लेरेशन फॉर्म ओपन होकर आ जाता है। तो फ्रेंड्स डिक्लेरेशन फॉर्म में आपको यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको अपना विलेज सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे विलेज डाल लेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप जो एड्रेस दिया है उस पर आप कितने सालों से रह रहे हैं, तो यहाँ पे हम जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे नीचे जाने के बाद प्लेस का नाम डाल लेंगे और यहाँ से डन कर देनी है। डन करने के बाद जो है प्रीव्यू पेज एक ओपन होकर आ जाता है, जहाँ से जो है आप सारा चीज़ देख सकते हैं जो भी फिल किया है। अगर यहाँ से इनकरेक्ट है तो यहाँ से दोबारा जो है एडिट करके आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपका सारा चीज़ सही है यहाँ से तो हम कंफर्म पे क्लिक कर देंगे।
कंफर्म करने के बाद इस तरह का आपके पास एक मैसेज आ जाता है जिसमें लिखा रहता है कि आपका एप्लीकेशन सबमिट हो गया है सक्सेसफुली और आपको एक रेफरेंस आईडी मिलती है, जिस आईडी से जो है आप इसे ट्रैक कर सकते हैं। लगभग पंद्रह दिन लगेगा आपका जो voter id card बन जाता है और फिजिकली भी आपके घर पे पहुंचा दिया जाता है बाय पोस्ट। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जो है सिंपली खुद से जो है अप्लाई कर सकते हैं आप अपने स्मार्टफोन से Voter card के लिए और पंद्रह दिनों के अंदर आपके घर पे पहुंच जाएगा और आप एप्लीकेशन के मदद से भी खुद से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope video आपको पसंद आया होगा और पूरी तरह से समझ आ गया होगा। अगर कुछ भी कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देंगे। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।